नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, क्या आपके भी हाथ पैर सुन रहते हैं या शरीर का कोई हिस्सा सुन पड़ गया है या सोते समय आपका शरीर सुन पड़ जाता है या शरीर के किसी भी हिस्से की नसों में दर्द रहता है, नसों में सूजन की समस्या है, नसों में ब्लॉकेज की समस्या है या वात रोग आपको परेशान करता है या दिमाग की नसों में सूजन आ गई है, सिर की नसों में सूजन आ गई है, ब्लॉक नसें हो गई हैं, आपको वात रोगों ने जकड़ रखा है, घुटने, कमर दर्द या जोड़ों का दर्द आपको परेशान करता है, तो दोस्तों आज आपके लिए ये वीडियो बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे के बारे में बताएंगे, ऐसी चमत्कारी तीन चीज़ों के बारे में यदि आप उनका सेवन करेंगे, दो चीज़ों को तो आपने भिगोकर खाना है और यदि आप उनका सेवन करेंगे तो दोस्तों आपकी यह सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और आपके शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने में भी इनका बेहद अधिक रोल है। आपके शरीर को निरोगी बनाने में ये आपकी हेल्प करेंगी, आपके दिल को मजबूत बनाने में हेल्प करेंगी, दिल की ब्लॉकेज की समस्याओं को खोलने में काम करेंगी, खोलने का काम करेंगी, cholesterol को सही करने का काम करेंगी, मोटापे को कंट्रोल करने का काम करेंगी, आपकी डायबिटीज़ की बीमारी को कंट्रोल करने में, उसको सही तरीके से मैनेज करने में आपकी मदद करेंगी, जिससे कि आप लंबा जीवन जियोगे और वो भी स्वस्थ जीवन जियोगे। और दोस्तों इस नुस्खे की जो पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों मेथी दाना। और दोस्तों मेथी दाना तो आपको अपने किचन में ही मिल जाता है। मेथी दाने का इस्तेमाल आमतौर पर किचन में मसालों के रूप में होता है, लेकिन दोस्तों ये मेथी दाना आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस, प्रोटीन और विटामिन से भरपूर होता है। ये सिर्फ आपकी स्वाद ही नहीं बढ़ाता बल्कि आपकी सेहत के लिए भी बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि ये आपके शरीर के कई तरह के रोगों का इलाज करता है। चाहे आपको पाचन से जुड़ी कोई समस्या हो, जिन लोगों का पाचन खराब रहता है उनको भी इस मेथी दाना का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इस मेथी में मौजूद पाचक एंजाइम अग्नाशय को अधिक क्रियाशील बनाते हैं, जिससे कि उनकी पाचन क्रिया अच्छी होती है। यदि आप अपने cholesterol को बैलेंस करना चाहते हैं तब भी आपको मेथी दाने का सेवन करना चाहिए, क्योंकि मेथी दाना आपके शरीर में जो हानिकारक cholesterol है उसको मैनेज करने का काम करता है। सर्दी खांसी हो या आपको डायबिटीज़ को कंट्रोल करना हो, डायबिटीज़ में ये मेथी दाना blood में मौजूद ग्लूकोज लेवल को कम करता है, जिससे आप अपनी डायबिटीज़ को मैनेज कर सकते हैं। आपके वजन को कंट्रोल करने में भी ये मेथी दाना बेहद अधिक कारगर है। किडनी के रोगियों के लिए भी मेथी दाना एक बेहद अधिक कारगर दवा है, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट जो आपकी किडनी को सेहतमंद रखने का काम करते हैं, आपके दिल को मजबूत बनाता है मेथी दाना, आपके बालों और स्किन के लिए भी बेहद कारगर दवा है। और जो दूसरी इसमें चीज़ है वह है दोस्तों कलौंजी। दोस्तों कलौंजी के छोटे-छोटे काले दाने स्वाद और सेहत से भरपूर माने जाते हैं। कलौंजी में भी कैल्शियम, पोटाशियम, आयरन, मैग्नीशियम व जिंक जैसे गुण पाए जाते हैं। दोस्तों जो इस कलौंजी को बेहद अधिक कारगर दवा बना, बना देते हैं। और वैसे भी कलौंजी के बारे में एक बात कही जाती है कि कलौंजी मौत को छोड़कर आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर सकती है। चाहे आप मोटापे से परेशान हो तब आप कलौंजी के तेल का प्रयोग कर सकते हैं शहद और गर्म पानी के साथ मिलाकर। यदि आपको डायबिटीज है तो आप कलौंजी के तेल का प्रयोग कर सकते हैं चाय में मिलाकर। यदि आपको दिल की कोई बीमारी है तब आप कलौंजी के तेल का प्रयोग कर सकते हैं चाय या गर्म पानी के साथ। सर्दी की कोई समस्या है, आपको ब्यूटी की कोई समस्या है, इन सब में कलौंजी बेहद चमत्कारी तरीके से काम करती है। और जो तीसरी इसमें सामग्री है दोस्तों वह है लहसुन। और दोस्तों लहसुन के गुण कौन नहीं जानता। दोस्तों एक ऐसा समय था जब आज की तरह जगह जगह पर दवा की दुकानें नहीं होती थी, तब लोग अपने घरों में लहसुन रखते थे क्योंकि अपनी बीमारियों का आयुर्वेदिक उपचार करने के लिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। दोस्तों लहसुन में एलिसिन और सल्फर यौगिक भी होते हैं। साथ ही लहसुन में एजोइन और एलीन कंपाउंड भी पाए जाते हैं। और दोस्तों इन्हीं गुणों के कारण लहसुन एक असरदार और चमत्कारी औषधि बनती है। और इन्हीं गुणों के कारण जो आप लहसुन को खाने में थोड़ा कड़वा फील करते हैं, इन्हीं गुणों के कारण होती हैं। लेकिन यदि आप उसके कड़वेपन को निकालेंगे तो उसके सारे गुण भी खत्म हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि यही उसके मेन गुण हैं। दोस्तों लहसुन आपके शरीर की हर बीमारी में कारगर है। चाहे आपको वजन को कम करना हो या ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना हो, तब भी आप लहसुन का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि लहसुन हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की एक कारगर दवा है। दोस्तों ये आपके शरीर के बैड cholesterol को कम करती है और आपके दिल का भी ख्याल रखती है, दिल को मजबूत बनाकर रखती है, क्योंकि इसके अंदर कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण होते हैं जो आपको, जो आपके दिल को मजबूत बनाते हैं। चाहे आपको डायबिटीज की बीमारी हो या अस्थमा की बीमारी हो, इन दोनों में ही लहसुन एक कारगर दवा है। आपको सर्दी खांसी से बचाकर रखती है, आपकी इम्यून पावर को बढ़ाती है, जिससे कि आप छोटी मोटी बीमारियों से बचे रहते हैं। आपकी हड्डियों को मजबूत बनाती है, क्योंकि लहसुन का सेवन करने के बाद आपका शरीर कैल्शियम को ऑब्जर्व करता है, जिससे उसकी हड्डियां मजबूत बनी रहती हैं। ये आपके liver को मजबूत बनाती हैं, आपकी इम्यून पावर को बढ़ाती हैं, आपकी आंतों को स्वस्थ बनाकर रखती हैं। दोस्तों, और आप जो आयरन खाते हैं ना, और वो आपके शरीर में नहीं लगता, लेकिन यदि आप लहसुन का सेवन करते हैं और फिर कोई ऐसी चीज़ खाते हैं जिसमें आयरन है, तो वो आपके शरीर उसको ऑब्जर्व कर लेगा और जिससे आपके शरीर में कभी आयरन की कमी नहीं, आयरन की कमी से ही खून की कमी हमारे शरीर में होती है। तो देखा दोस्तों, लहसुन भी कितनी कारगर है। अब जानते हैं इन तीनों के प्रयोग की विधि। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक चम्मच मेथी दाना का लेना है और एक चम्मच ही लेना है कलौंजी का। आपने इन दोनों को एक गिलास पानी में रात भर के लिए भिगो कर रखना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी गट-गट करके पीना है और उन मेथी दाना और कलौंजी के बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। इसके साथ में बात आती है लहसुन की। तो दोस्तों, आप दिन में एक कली लहसुन का सेवन जरूर करें। वो आप किसी भी समय कर सकते हैं, सुबह खाली पेट कर सकते हैं, दोपहर के समय कर सकते हैं, रात को सोते समय कर सकते हैं। लेकिन यदि सुबह खाली पेट करेंगे तो और भी अधिक चमत्कारी आपको फायदे मिलेंगे। आप उस एक कली लहसुन को छीलकर पहले थोड़ी देर एक दो मिनट के लिए उसको दबाकर फोड़कर रख दीजिए। उसके बाद उस लहसुन की कली का आप सेवन कीजिए। और यदि आपको वो खाने में कड़वी लगे, आप उसको शहद में डिप कर कर भी सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने ऐसे लहसुन का सेवन करना है और मेथी दाना और कलौंजी का सेवन करना है। फिर देखिए दोस्तों, आपकी बीमारियां कैसे छूमंतर की तरह गायब हो जाएंगी और आपका शरीर भी निरोगी बनना शुरू हो जाएगा और आपको तीसरे ही दिन से इसका असर होता अपने शरीर पर दिख जाएगा। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।